नमस्कार दोस्तों, पूरी दुनिया की जो बड़ी बड़ी फार्मा कंपनीज है उनमें Corona Vaccine बनाने की रेस लगी हुई है और सबसे जल्दी वैक्सीन कौन बनाएगा इसकी होड़ मची हुई है। दोस्तों, भारत भी इस रेस में पीछे नहीं है और अभी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के प्रोफेसर वरदराजन इन्होंने एक ऐसी वैक्सीन बनाई है जो 100 डिग्री पर भी ख़राब नहीं होगी। अभी फाइज़र के बारे में खबरें आई थी कि ये जो वैक्सीन है माइनस सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टोर करनी पड़ती है और भारत में जो विलेजेस है और गांव है वह ये वैक्सीन को ट्रांसपोर्ट करना काफ़ी मुश्किल होगा। तो भारत के लिए अच्छी खबर है। तो दोस्तों, इस वैक्सीन के बारे में, Heat tolerant Vaccine के बारे में जो भारत ने बनाई है उसके बारे में आगे हम चर्चा करते हैं। आपका स्वागत है DoctorPM चैनल पर। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए। आखिर तक मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों, जर्नल ऑफ बायोलॉजिकल साइंसेस में एक स्टडी पब्लिश हुई है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ने ऐसी वैक्सीन तैयार की है जिसे 100 डिग्री सेंटीग्रेड के तापमान पर भी रखा जा सकता है। अभी जो दुनिया भर में कोरोना की वैक्सीन बन रही है उसमें मेन दिक्कत यह है कि ये वैक्सीन जीरो टेम्परेचर के नीचे स्टोर करनी पड़ती है और कुछ वैक्सीन जैसे फाइज़र और मॉडर्ना की वैक्सीन, ये M R N A vaccine है, इन वैक्सीन को काफ़ी कम टेम्परेचर पे माइनस सेवेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पे स्टोर करना पड़ता है। तो इसकी वजह से इसका कोल्ड स्टोरेज और ट्रांसपोर्ट में दिक्कत आ सकती है। भारत जैसे देशों में, सुदूर इलाकों में, गांव में ये वैक्सीन पहुंचाना काफ़ी कठिन होगा। तो अभी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस से अच्छी खबर आई है। यहाँ के प्रोफेसर राघव वरदराजन इन्होंने ऐसी वैक्सीन तैयार की है ये 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी ख़राब नहीं होगी। आमतौर पर जो वैक्सीन दी जाती है उनको 2 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड पर ट्रांसपोर्ट किया जाता है और ये जो वैक्सीन की ट्रांसपोर्ट चेन है इसको कोल्ड चेन कहा जाता है। तो दोस्तों, अभी कोरोना वायरस के खिलाफ अगर Heat tolerant Vaccine तैयार होगी तो इसका ट्रांसपोर्ट, डिस्ट्रीब्यूशन, स्टोरेज में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी और कम समय में ज़्यादा लोगों को वैक्सीनेट किया जा सकता है। दोस्तों, ये जो वैक्सीन है इसके ट्रायल्स उन्होंने एनिमल्स पे कर लिए हैं और ये पाया गया है कि जो एनिमल्स है उनमें शानदार इम्यून रिस्पॉन्स देखने को मिला है। अभी प्रोफेसर वरदराजन ने कहा है कि इस वैक्सीन के जो है ट्रायल्स अभी इंसानों में उनको शुरू करने हैं और इसके लिए वो फंडिंग की राह देख रहे हैं। दोस्तों, हमारे देश में प्रतिभा की कमी नहीं है, लेकिन जो प्रोत्साहन मिलना चाहिए और जिस तरह से फंडिंग मिलनी चाहिए सही समय पे नहीं मिलती है। अभी ये जो टीम है फंडिंग की राह देख रही है और हम आशा करते हैं कि जल्दी इनको इंसानों पे ट्रायल शुरू करने के लिए फंडिंग मिले। दोस्तों, इसके अलावा आपका कोई सुझाव है या सवाल है उसे कमेंट बॉक्स पे लिखना ना भूलें। धन्यवाद।